Everyone, welcome back to my channel Aspirants Udaan. So आज है 18 जुलाई, तो शुरुआत करते हैं आज के दिन की Himachal प्रदेश की जो हाईलाइटेड न्यूज़ न्यूज़ है आज की वहाँ से। तो आप सभी का himachalupdate में स्वागत है। सबसे पहले न्यूज़ पर आने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को subscribe करें। नई नई वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। सो बात करते हैं आज के नोटिफिकेशन की। तो फर्स्ट हमारी हाईलाइटेड न्यूज़ जो रही है वो कोरोना से रिलेटेड है, जहाँ की आपको पता ही है कि कोरोना कितनी तेज़ी से अगेन रफ्तार पकड़ रहा है। आप यहाँ पर जो है दो हज़ार तीन सौ बावन जो है उसका आंकड़ा पहुँच चुका है मरीजों का, और जो बाकी यहाँ पे सैंतीस कोरोना मरीज जो उपचाराधीन हैं और डॉक्टरों की निगरानी में रखे गए हैं। तो यहाँ पे कोरोना फिर से वैसे ही फैल रहा है, जिसमें Himachal के चार ज़िलों को जो है उसको अलर्ट कर दिया, कोरोना को लेकर अलर्ट जारी कर लिया है, जिसमें कांगड़ा, chamba, shimla और mandi है। तो कांगड़ा में बात करते हैं हम पाँच सौ पैंसठ, chamba में फोर थर्टी टू, shimla में थ्री ट्वेंटी सिक्स और mandi में टू फिफ्टी नाइन जो केसेस हैं वो अभी सक्रिय मामले हो गए हैं यहाँ पर, ठीक है। सो बात कर तो आप भी अपना, आप अगेन मास्क वगैरह अपनी सेफ्टी पर ध्यान दीजिए। और वैसे भी बरसात का भी मौसम है तो काफ़ी मतलब खांसी भी, खांसी जुकाम वगैरह बहुत ज़्यादा भी हो जाता है इस मौसम में, तो आप अपना अपना ध्यान रखिए रखिए। तो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी सीएम जयराम ठाकुर जी ने क्या कहा है, फोर लेन और अन्य परियोजनाओं के प्रभावित परिवारों की पहचान करने के निर्देश जारी किए हैं। यहाँ पे क्या बोलते हैं कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने वर्ष 2013 से विभिन्न फोर लेन और अन्य परियोजनाओं के लिए भूमि अधिग्रहण से प्रभावित परिवारों की पहचान करने के निर्देश दिए हैं। इसके अलावा मंत्रिमंडल उप समिति को संशोधित मुआवजा फैक्ट्री के दृष्टिगत वित्तीय पहलुओं पर विस्तृत रूप से कार्य करने के आदेश भी जारी किए हैं। सो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी NEET UGC sorry NEET UG 2022 प्रदेश भर में हज़ारों युवाओं ने नीट तलाशी के बाद परीक्षा केंद्र भेजे अभ्यर्थी। तो आपको पता ही है कि पेपर लीक का कितना मामला Himachal में फैल रहा है, कितना मामला हो गया है। पहले भी पुलिस कांस्टेबल के पेपर लीक हुए और उसके बाद जेओ के, तो काफ़ी पेपर का लीक चला हुआ है। तो अब जो है, जो अब जो है मतलब Himachal की जो सरकार है वो सतर्क हो गई है इस चीज़ से। काफ़ी ज़्यादा बजट वगैरह का भी नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ था इन वजह से। आपको पता है एक बार पेपर कंडक्ट करने के लिए कितना पैसा लगता है और अगेन वही पेपर अगेन कंडक्ट कंडक्ट करने पर बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो अर्थव्यवस्था भी हिल जाती है इससे।
तो यहाँ पर क्या किया गया कि जो यूजी का एग्ज़ाम था सुबह साढ़े ग्यारह बजे, उसमें जो है एंट्री जो था उसके पहले जो टाइम था उससे एक दो घंटे पहले की थी ताकि उनकी चेकिंग वगैरह अच्छे से कर लें। और यहाँ पे आपको पता कि दस सेंटर बनाए गए थे बस लाहौल स्पीति और किन्नौर को छोड़कर जो है बाकी सारे वहाँ पे सेंटर थे। तो आप देख सकते हो कि कितने बच्चों ने पेपर दिया, कितनों ने नहीं। अगर बात करते हैं अपने नेक्स्ट न्यूज़ की, तो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी HPSSC hamirpur की तरफ से, जिसमें कि 11 विभिन्न पोस्टों के को, पोस्ट कोड जो है उनके जो परीक्षा परिणाम घोषित किए गए हैं। आपको पता है कि जो himachal हमारा Himachal staff selection commission hamirpur है, उसने जो है जो अपने टाइम टू टाइम जो अपने रिज़ल्ट घोषित करते जा रहे हैं, तो कल भी उन्होंने जो है 11 पोस्टों के रिज़ल्ट निकाले हैं, तो आप उनको भी चेक कर लें। और बाकी यहाँ पे अगर कुछ पोस्टों के तो मैंने 940 के जो थे यहाँ पे नंबर भी दिए, रोल नंबर, तो चेक कर लेना। नेक्स्ट को नेक्स्ट न्यूज है हमारी hp police भर्ती, पुलिस कांस्टेबल परीक्षा में उत्तीर्ण 25 से 30 अभ्यर्थियों को होगी वेरिफिकेशन। सो आपको पता है 25 से 30 अभ्यर्थियों की होगी वेरिफिकेशन के लिए जो भा आपको पता है 3 तारीख को जो पेपर हुआ था पुलिस कांस्टेबल का, और आपको पता है 9 या 10 को जो है उसका रिजल्ट आ गया था 8 दिनों के अंदर अंदर। तो उसकी जो है अब जो वेरिफिकेशन है वो 25 से 30 विद्यार्थियों की अभ्यर्थियों की होगी, ठीक है। तो आप यहाँ पे न्यूज़ पढ़ सकते हो कि कितने बच्चे थे, कितने सिलेक्ट हुए, आपको पता ही है सब कुछ ये तो। तो आप यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो 1334 अभ्यर्थियों का police training college Droh Kangra में प्रशिक्षण, प्रशिक्षण शुरू हो जाएगा सितंबर में। ओके, नेक्स्ट हम न्यूज़ की बात करते हैं तो कुल्लू पुरानी पेंशन बहाली की मांग पर बारिश के बीच सड़क पर उतरे हजारों कर्मचारी। तो आपको पता है कि मतलब जो पुरानी पेंशन बहाली थी उसके लिए जो है लोग मांग कर रहे हैं, जिससे क्या किया बारिश, तो आपको पता है बारिश का मौसम है, तो लोग जो है अपनी जो अपनी जो उनकी जो भी शर्तें हैं उनको लेकर जो है कर्मचारी जो है अपनी सड़कों पर उतर गए हैं, ठीक है। तो 10 अगस्त से शुरू हो रही है मानसून सत्र के दौरान परिजनों के परिजनों के साथ shimla में विधानसभा का घेराव किया जाएगा। तो 10 अगस्त को भी घेराव किया जाएगा इसका पेंशन बहाल का। और साथ में यहाँ पे आप देख सकते हो। और अगर हम नेक्स्ट न्यूज़ की बात करते हैं तो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारा ड्रोन himachal में 10 किलोमीटर तक 5 से 10 किलोमीटर सामान पहुंचाएगा ड्रोन, 6 कंपनियाँ सूचीबद्ध। तो आपको पता है कि जो himachal में भी क्या हो गया, ड्रोन सिस्टम, ड्रोन स्कूल भी बन गया है, आईआईटी जो हमारा कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट, आईटीआई जो कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में है वहाँ पे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो हमारा ड्रोन है वो 10 किलो का सामान जो है 10 किलोमीटर तक पहुँचाने का इसके प्रावधान जो है इसके द्वारा किया गया है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि कंपनियाँ प्रदेश में ड्रोन बेचे बेचने समेत सर्व सर्विसेज और मरम्मत और पे लोड डिलीवरी का काम भी करेगी। और वैसे आपको पता है कि ड्रोन का क्यों यूज़ किया गया, तो जो हमारी जो हमारी क्या बोलते हैं, हमारी जो किसानों के लिए है, इसके लिए ड्रोन का प्रबंध किया गया ताकि ये अपने खेतों में निगरानी वगैरह रखे, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे, नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी कोल सिंह पुलिस भर्ती पेपर मामले में, पेपर लीक मामले में वह अन्य घोटालों को की सीबीआई जांच हो। तो कोल सिंह जी ने कहा है कि जो भी हमारा पेपर, आपको पता ही है, जो पिछला हमारा पुलिस कांस्टेबल का पेपर हुआ था तो कितना वो उसका वो लीक वगैरह हुआ था और कितना मुश्किल, कितना मतलब बच्चों को कितना सहना पड़ा। पहले बच्चे को पेपर मार्क्स मतलब पेपर भी इजी आया था पिछली बार, इस बार तो काफ़ी टफ आएगा था, पर पहले जो था इजी था, उस वजह से जो काफ़ी बच्चे सिलेक्ट भी हो गए थे। और इस बार आपको पता ही है पेपर टफ था और काफ़ी बच्चे जो है सिलेक्ट नहीं हो पाए हैं। तो इसका जो है काफ़ी चला हुआ है, बच्चे पकड़े जा रहे हैं जो पेपर लीक में जिनका जिनका हाथ था वो पकड़े जा रहे हैं। तो इसी पर जो है कौल सिंह जी ने भी कहा है कि इसके लिए जो है सीबीआई की जांच करवाई जाए, ठीक है। सो अच्छी भी बात है ये कि हाँ पता लगना चाहिए, क्योंकि बच्चों का भविष्य की बात होती है और कुछ मतलब कुछ बच्चे जो होते हैं उनकी वजह से सबको ये सब कुछ सहना पड़ता है, तो ये सब कुछ भविष्य में ना हो, तो इसके लिए जो है ये अच्छी अच्छी बात है कि हाँ वो इसकी जांच पड़ताल पूरी तरह से सरकार हमारी करवा रही है, ठीक है। सो आज की वीडियो में इतना ही, हम कल फिर से नई नोटिफिकेशन नई highlights के साथ आपके सामने प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए थैंक यू गाइस।